Hey guys, welcome on our YouTube channel teaching warrior. मेरा नाम है Deepika और हम लोग करने वाले हैं cdp प्लस EVS के मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा और साथ ही इसमें जो भी क्वेश्चन पूछा जाए उसका आंसर जरूर दीजिएगा, ठीक है। तो हम शुरुआत करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। हमारा पहला क्वेश्चन है, जॉन डीवी के अनुसार बच्चों को बच्चों को बेहतर नागरिक बनाने के लिए विद्यालय में डैश का अनुभव कराया जाना चाहिए। तो बताइए किसका अनुभव कराया जाना चाहिए? तो उनको अनुभव कराया जाना चाहिए लोकतंत्र का, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है फोर्थ। अब देखते हैं नेक्स्ट, विकास की अवस्थाओं का सही क्रम है। हमें बताना है विकास की अवस्थाओं का सही क्रम कौन सा है। तो शैशवावस्था सही है, शैशवावस्था सही है, ये वाला गलत हो गया। शैशवावस्था के बाद बाल्यावस्था है, तो ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी सही है ए, ठीक है। शैशवावस्था देन बाल्यावस्था, फिर आती है किशोरावस्था और फिर प्रौढ़ावस्था। अब देखते हैं नेक्स्ट, विकास के डैश प्रमुख वातावरण जोखिम कारक है। यानी कि गरीब बच्चों के लिए विकास के लिए कौन सा वातावरणीय कारक है जो कि जोखिम भरा हुआ है? तो ये होगा एच आई वी, ठीक है। एच आई वी इसका हो जाएगा सही आंसर, यानी कि इसका जो आंसर सही है वो है दूसरा। आप देखते हैं नेक्स्ट, किशोर अपराधी के उपचार उपाय डैश हैं। अब हमें बताना है कि कोई किशोर अपराधी है उसके उपचार के लिए हम कौन-कौन से उपाय कर सकते हैं, तो वो है पुनर्वास और सुधार कार्यक्रम, यानी कि इसका दूसरा बिल्कुल सही है, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा सिद्धांत निजी भाषण और आत्म नियमन को प्रोत्साहित करता है? तो ये करता है बायोगास्की का सिद्धांत, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है फोर्थ, यानी कि प्राइवेट स्पीच और सेल्फ रेगुलेशन जो दिया है वो दिया है बायोगास्की ने। अब देखिए, अब आपको बताना है कि ईगोसेंट्रिज्म किसने दिया है, ठीक है, यानी कि अहम केंद्रित जो दिया है वो किसके द्वारा बोला गया है, आपको बताना है कमेंट बॉक्स में जाकर के, तो प्लीज़ आप आंसर जरूर कीजिएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा भावात्मक बुद्धिमत्ता का पहलू नहीं है? भावात्मक बुद्धिमत्ता का पहलू नहीं है, हमें ये बताना है। तो देखिए परिवर्तन नहीं है, ठीक है, तो इसका जो सही है वो है थ्री। अब देखते हैं नेक्स्ट, वह क्रम जिसमें भाषा अर्जित की जाती है। हमें वो क्रम बताना है जिसके द्वारा बच्चा भाषा को अर्जित करता है। तो सबसे पहले क्या आता है? सुनना, ठीक है, तो सुनने में क्या आ जाएगा? श्रवण, ठीक है, ये भी श्रवण सही है, ये काट दो, ये काट दो। फिर क्या आता है? बोलना, ठीक है, कथन सही, कथन सही। फिर आता है पढ़ना, और इसमें दिया लेखन, तो ये वाला कट जाएगा, जो सही है ये, ठीक है, यानी कि फोर्थ इसका बिल्कुल सही है। अब देखते हैं नेक्स्ट, सामान्यतः छात्रों के साथ साथ वंचित समूह के छात्रों को दी जाने वाली शिक्षा का प्रकार निम्नलिखित होता है। तो कौन सा प्रकार होता है? वो होता है समावेशी शिक्षा, यानी कि इसका सही है ए। अब देखते हैं नेक्स्ट, और जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा है उसका प्लीज़ आंसर जरूर कीजिएगा। तो नेक्स्ट है, सेवाओं की मुख्य प्रणाली से बाहर रहने की अवस्था को डैश कहा जाता है। तो वो कौन सी अवस्था होती है? तो वो कहलाती है पार्श्वीकरण, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट, एक मूर्तिकार की सफलता में कौन सी बुद्धि होती है, हमें ये बताना है, ठीक है, यानी इंटेलिजेंस यानी बुद्धि के बारे में बताना है। तो देखिए मूर्तिकार में कौन सी होगी? उसमें होगी स्थानिक, ठीक है, अस्थानिक। तो इसका जो सही है वो है सेकंड। अब देखते हैं नेक्स्ट, कौन से कौशल में शरीर और हाथ आंख समन्वय की छोटी मांसपेशियों सम्मिलित होती हैं? तो ये होता है फाइन मोटर स्किल, ठीक है, यानी कि इसका जो सही हो जाएगा वो है ए। अब देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट है उस अर्थहीन भाषण की पहली ध्वनि को क्या कहते हैं जिसे बच्चा करता है? तो यानी कि अर्थहीन है तो वो क्या होगी? बलबलाना, ठीक है, यानी कि इसका सही हो जाएगा ए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सिद्धांत का उपयोग किया जा किया जा रहा होता है जब पर्यावरण से किसी नकारात्मक उद्दीपक को हटाना हटाया जाता है, यह सुनिश्चित करने के लिए कि कोई व्यवहार बना रहे, ठीक है। तो इसमें देखिए नकारात्मक उद्दीपक को हम हटा रहे हैं तो हम करेंगे नकारात्मक पुनर्बलन, ठीक है, यानी कि इसका जो सही है वो है फोर्थ। अब देखते हैं नेक्स्ट, शास्त्रीय अनुबंधन यानी कि क्लासिकल कंडीशनिंग पर पावलोव के प्रसिद्ध प्रयोग में तटस्थ, ठीक है, प्रेरक क्या थी? तो जो था वो था घंटी, ठीक है, इसमें पूछा गया तटस्थ प्रेरक प्रेरणा, ठीक है, तो ये हो जाएगा घंटी, यानी कि स्टिमुलस के बारे में पूछा गया है, ये दिया स्टिमुलस। फिर है तर्क में एसोसिएशन एक समस्या से शुरू होता है और एक के साथ समाप्त हो जाता है, तो किसके साथ समाप्त हो जाएगा? समाधान के साथ, ठीक है, यानी सॉल्यूशन के साथ। तो इसका सही है थ्री। अब देखते हैं नेक्स्ट, बुद्धि के विकास के संबंध में जुड़वा अध्यायों के परिणाम इंगित करते हैं कि क्या इंगित करते हैं कि अनुवांशिक एवं वातावरण दोनों कारक महत्वपूर्ण हैं, या फिर ना अनुवांशिक ना वातावरण, तो ये तो यहीं से गलत हो जाएगा, ठीक है। अनुवांशिक कारकों की तुलना में वातावरण अधिक, तो देखिए अधिक कोई भी नहीं होता है, दोनों ही अपनी अपनी भूमिका निभाते हैं, दोनों ही महत्वपूर्ण होते हैं। तो इसका जो सही है वो हो जाएगा ए, ठीक है, यानी इसका ए बिल्कुल सही है। अब हम देखते हैं हमारे ईवीएस के क्वेश्चन। तो हमारा ईवीएस का पहला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए जीवों के समूह में से किसकी दृष्टि श्रेष्ठ होती है तथा वे मनुष्य की तुलना में चार गुना अधिक दूरी की वस्तुओं को देख सकते हैं। तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार आया हुआ है, तो प्लीज़ आप इसको नोट कर लीजिए और याद रखिएगा। तो इसका जो सही आंसर है वो है फोर्थ, चील, गीदड़ और गिद्ध, ठीक है। तो ये इसका बिल्कुल सही आंसर है। अब देखते हैं नेक्स्ट, पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो नीचे दिए गए खेती के विवरण को पढ़िए और इस ढंग की पहचान कीजिए। तो देखिए क्या है खेती का प्रकार। एक फसल को काटने के पश्चात खेती को, खेत को कुछ वर्षों के लिए खाली छोड़ दिया जाता है, इसमें कुछ भी नहीं उगाया जाता, ठीक है, इसमें कुछ भी नहीं उगाया जाता। और इस, और इस भूमि में बांस या अन्य खरपतवार जो कुछ भी उगाता है उन्हें उखाड़ा नहीं जाता, ठीक है, ध्यान दीजिए उखाड़ा नहीं जाता, काटकर जला दिया जाता है। यह राख भूमि को उर्वरक बनाती है, ठीक है, यानी कि फर्टाइल बनाती है। जब यह भूमि खेती के लिए तैयार हो जाती है तब इसे हल्का सा खोदा जाता है और भूमि और भूमि को जोता नहीं जाता, ठीक है, याद रखिए जोता भी नहीं जाता, ये भी ध्यान दीजिए। और बीज को छिड़का दिया जाता है। तो क्या क्या ये देखिए इसकी जो इसमें जो कुछ भी खरपतवार होती है उसे वहीं पर जला देते हैं और ये इससे क्या होता है, ये भूमि को फर्टाइल बना देता है। और यहाँ पर क्या जोता नहीं जाता, ये भी याद रखिए, क्योंकि पिछली बार जो सी टेट में आया था उसमें दिया था कि जोता जाता है, और ये बात अगर आपको पता होगी कि जोता नहीं जाता तो ये हमेशा आपका सही होगा, ठीक है। तो ये जो खेती होती है ये होती है जूम कल्टीवेशन, और ये कहाँ होती है, जो नॉर्थ ईस्ट वाला जो एरिया है वहाँ पर होती है। अगर नाम पूछा जाए तो मेघालय कर सकते हैं आप। तो इसका जो सही है वो है थर्ड। अब नेक्स्ट है हमारा, जब कोई सपेरा अपने वाद्य यंत्र वीण को बजाता है तो सांप उसकी ध्वनि पर अपने सिर को इधर उधर हिलाता है। आपके विचार से सांप वाद्य यंत्र की ध्वनि के प्रति अनुक्रिया कैसे करता है? तो देखिए ये जो वाद्य यंत्र के प्रति अनुक्रिया करता है उसमें कंपन जो मतलब वाद्य यंत्र होता है उसमें उत्पन्न होने वाले कंपन के द्वारा करता है, ठीक है, उस कंपन के प्रति अनुक्रिया करता है। तो इसका जो सही है वो है ए, यानी कि उस वाद्य यंत्र द्वारा उत्पन्न कंपनों के प्रति अनुक्रिया करके। अब देखते हैं नेक्स्ट, परिवार एक इकाई होता है जिसमें माँ, पिता और उनके दो बच्चे होते हैं। ये कथन कैसा है? तो देखिए ये कथन सही नहीं है क्योंकि परिवार कई प्रकार के हो सकते हैं, ठीक है, और वैसे भी होते हैं कई प्रकार के, तथा परिवार का केवल एक ही प्रकार में वर्गीकरण नहीं किया जा सकता। तो इसका जो सही हो जाएगा वो है थ्री। अब देखते हैं नेक्स्ट। मानवों के पेट में आमाशय रस की प्रकृति डैश होती है और वह भोजन के पाचन में सहायता करती है। तो देखिए आमाशय में आ आ रहा है, वैसे याद रखिए आ से अम्लीय, ठीक है, तो इसका जो सही है वो है फोर्थ। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कक्षा तीन की एक शिक्षक ने अपने छात्रों से निम्नलिखित पौधों, पेड़ों, पौधों और पत्तियों को विभिन्न वर्गों में वर्गीकृत करने के लिए कहा, जैसे नींबू, आम, तुलसी, पुदीना, नीम, केला इत्यादि। कुछ विद्यार्थियों ने पत्तियों का वर्गीकरण इस प्रकार से किया, दवाओं के गुण वाली पत्तियाँ, ठीक है, यानी कि दवाओं की गुण वाली जो पत्तियाँ थी उनके आधार पर, और दवाओं की गुण वाली नहीं थी यानी कि रहित थी उनकी, ठीक है। तो अब देखिए क्या बोला गया है, बड़ी पत्तियों के आधार पर और छोटी पत्तियों के आधार पर किया है। तो शिक्षक ने समूह को, ए समूह को सही माना और दूसरे को सही नहीं माना, ठीक है, यानी कि पहले वाला जो समूह था जिसने गुण के आधार पर बांटा उसको तो सही मान लिया, लेकिन जो दूसरा था जिसने पत्तियों के आकार के आधार पर उसे बांट दिया उसको सही नहीं माना। अब क्यों नहीं माना? तो देखिए क्यों नहीं माना, ठीक है। तो इसका जो सही हो जाएगा वो है सेकंड, यानी यानी कि वर्गीकरण का काम बहुत विशिष्ट होता है और स्तर स्तरीकृत होता है तथा इसका एक ही सही उत्तर होता है, यानी कि इसका सिर्फ एक ही सही उत्तर हो सकता है। इसलिए उसने क्या किया कि फर्स्ट वाले को तो सही मान लिया लेकिन सेकंड को सही नहीं माना था। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा सेकंड। अब देखते हैं नेक्स्ट। पर्यावरण अध्ययन की अपनी कक्षा में समूह क्रियाकलाप का निर्माण करते हुए आप निम्नलिखित विचारों पर किनका ध्यान रखेंगे? नंबर एक दिया है कि बच्चों की रुचियों का ध्यान रखेंगे, तो ये बिल्कुल सही है। लड़कों एवं लड़कियों को समान रूप से रुचिकर लगे, बिल्कुल सही है। मूल्यवान सामग्री, बिल्कुल गलत है ये, मूल्यवान सामग्री थोड़ी ना हम देखते हैं। सभी धार्मिक एवं सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के बच्चों को रुचिकर लगे, तो ये भी बिल्कुल सही है, यानी कि हमारा जो सही है वो है ए, बी और डी। तो देख लीजिए कौन सा है, ये हो जाएगा तीसरा, यानी कि ए बी डी इसका बिल्कुल सही है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से निम्नलिखित सभी कथन पर्यावरण अध्ययन के सामूहिक रूप से क्रियाकलापों से संलग्न शिक्षकों और शिक्षार्थियों के पक्ष में तर्क प्रस्तुत करते हैं, केवल एक तथ्य को छोड़कर, यानी कि इसमें से एक कोई गलत है जो कि इसके पक्ष में नहीं है, तो हमें वही बताना है, ठीक है।
तो देखिए पहले में दिया है परस्पर सामंजस्य और सहयोग की, सहयोग से सीखते हैं, ये तो बिल्कुल सही है। दूसरे में दिया है ज्ञान का निर्माण करते हैं, सहायता मिलती है, ये भी बिल्कुल सही है। और तीसरे में दिया है कि बच्चे दूसरे बच्चों से बात एवं बहस से अधिक सीखते हैं, तो ये भी सही है। और आखिरी दिया है सामूहिक क्रियाकलाप की बजाय वजह से बच्चे अंक उपलब्धि में अच्छा सुधार करते हैं। तो देखिए यहाँ पे बात आई अंक की, और अंक वाला कभी भी सही नहीं होता, तो ये बिल्कुल गलत है। और हमसे क्या पूछा था, गलत वाला पूछा था, केवल एक को छोड़कर पूछा था ना, तो क्या हो जाएगा, फोर्थ हमारा बिल्कुल सही है। अब नेक्स्ट, समूह कार्य से पर्यावरण अध्ययन कर रहे बच्चों की सामाजिक व्यक्तिक विशेषताओं के आकलन के लिए निम्नलिखित में से कौन सी उपकरण सर्वाधिक उपयुक्त रहेगा? तो देखिए कौन सा सबसे ज़्यादा सही है, तो वो होगा असाइनमेंट यानी कि दत्तक कार्य। अब देखते हैं नेक्स्ट, नीचे पौधों के बारे में बच्चों के कुछ सहजानुभूति विचार दिए गए हैं, ठीक है, इनमें से कौन सा वैज्ञानिक दृष्टिकोण के लिए ठीक है? तो देखिए पहला दिया गया है कुछ सब्जियां फल हैं, तो बिल्कुल सही है, हाँ कुछ सब्जियां फल भी होती हैं। घास पौधा नहीं है, तो ये भी गलत है, ठीक है, ये तो गलत हो गया, पहला वाला हमारा सही है। फिर है कि बीज किसी पौधे का हिस्सा नहीं होते हैं, तो ये दूर से दिख रहा है गलत है, ठीक है। गाजर और बंद गोभी पौधे नहीं है, तो ये भी गलत है, ठीक है। तो हमारा जो सही हो जाएगा वो है सिर्फ एक, यानी कि कुछ सब्जियां फल होते हैं, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। तो आज की वीडियो में जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है प्लीज़ आप उसको कमेंट बॉक्स में जाकर के जरूर बताइएगा। और अगर आप ये, ये वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching. जय हिंद।